Hello everyone, welcome back to Organize Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज हम क्लास वन की NCERT की जो बुक है, टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड का first unit a happy child, यानी कि एक खुश रहने वाला बच्चा, ये पोएम जो है आज हम पढ़ने वाले हैं। तो एंजॉय this poem. तो हम इस पोएम को एंजॉय करते हैं। My house is red a little house. मेरा हाउस कैसा है? लाल रंग का। और कैसा हाउस है? छोटा हाउस, यानी कि मेरा घर कैसा है? छोटा है। लिटिल यानी कि स्मॉल यानी कि छोटा। A happy child am I, और मैं बहुत खुश बच्चा हूँ। I laugh and play the whole day long. मैं सारा दिन हंसता हूँ और मैं सारा दिन खेलता या खेलती हूँ। I hardly ever cry. मैं बहुत ही कम चांस होता है कि मैं रोती हूँ, ठीक है। I have a tree, a green green tree. मेरे घर के बाहर एक पेड़ है। कैसे कलर का पेड़ है? ग्रीन यानी कि हरे रंग का। To shade me from the sun. और ये ट्री मुझे क्या करता है? ये छाया देता है, जो सूरज की रोशनी होती है उससे छाया देता है मुझे ये पेड़। And under it I often sit. और इसके नीचे मैं बहुत बार जो है बैठती हूँ, ठीक है। And under it I often sit. Often मतलब बहुत बार जो है, तो I often sit, तो इसके नीचे, इस पेड़ के नीचे मैं बहुत बार बैठती हूँ। When all my play is done. कब बैठती है वो? जब वो खेल कर थक जाती है तो वो पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाती है। तो ये थी हमारी A Happy Child की पोयम। देखो इसमें हमने कुछ न्यू वर्ड्स सीखे हैं और न्यू वर्ड्स को हम देखते हैं। कौन कौन से न्यू वर्ड्स सीखे हैं? पहला है cry, C R Y, cry. Cry मतलब रोना, ठीक है। फिर है हमारे पास डे। डे का मतलब होता है दिन। फिर है रेड। रेड ये कलर होता है, कौन सा कलर? लाल। और फिर है सन, ये सन की पिक्चर है ना, सन मतलब सूरज। तो ये न्यू वर्ड्स हैं, ठीक है। इनको सभी बच्चे बोलेंगे और इनकी स्पेलिंग्स को याद करेंगे और इनका मतलब भी याद करेंगे। Let's read. अब हम ये सेंटेंसेस हैं, इनको पढ़ते हैं। The sun shines in the sky. Sun जो होता है, हमने अभी देखा सूरज, वो शाइन मतलब चमकता है, कहाँ पे? स्काई यानी कि आसमान में। आसमान में चमकता है ना सूरज। उसके बाद ये है I have a red pen. मेरे पास कैसा पेन है? रेड यानी कि लाल रंग का पेन है। तो इस तरीके से देखो हमने ये पोएम भी सीखी और इसके साथ साथ हमने कुछ न्यू वर्ड्स भी जो हैं वो सीखे हैं, ठीक है। तो आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।